नमस्कार, जोहार। swasthyacharcha कार्यक्रम में एक बार फिर से मैं आपका स्वागत करती हूँ। मैं हूँ शिल्पा। स्वास्थ्य ही हमारे जीवन का एक सबसे महत्वपूर्ण संपत्ति है। इसका अनुभव हमें तब होता है जब हम इसे खो देते हैं। हमारा जो यह शरीर है वो एक मशीन की तरह है जिसमें मस्तिष्क, हृदय, हमारे आँख, नाक, कान, ये सभी कलपुर्जे हैं। अगर एक भी कलपुर्जा काम करना बंद कर दे तो ये मानव रूपी जो हमारा शरीर है, मशीन है, वह काम करना बंद कर देता है। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि हम अपने स्वास्थ्य के प्रति सचेत रहें। हमारा यह कार्यक्रम इन्हीं बातों पर ध्यान देते हुए आप लोगों तक स्वास्थ्य संबंधी सभी जानकारियों को उपलब्ध कराता है। जैसा कि आप देख रहे हैं, सर्दियों का मौसम खत्म हो गया है और गर्मी की शुरुआत हो गई है। आज मैं बात करने वाली हूँ गर्मियों में होने वाली एक खास बीमारी मीज़ल्स की, जिसे khasra या माता रानी के नाम से भी जानते हैं। तो यह बीमारी है क्या, क्यों होता है, क्या कारण है इनके, इन सभी बातों में जानकारी देने के लिए आज हमारे स्टूडियो में उपस्थित हैं होम्योपैथी विशेषज्ञ डॉक्टर एन पी श्रीवास्तव। तो सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस कार्यक्रम में।
नमस्कार।
सर, सबसे पहले मैं चाहूँगी कि आप हमारे दर्शकों को बताएं कि यह measles है क्या।
देखिए, measles एक तरह का स्किन का डिजीज है। स्किन डिजीज तो नहीं कहेंगे, लेकिन स्किन का ही डिजीज इसलिए कि यह शरीर के चमड़े पर ही इसका असर होता है।
जी।
अंदर भी होता है असर, लेकिन उसका ज़्यादा असर शरीर के चमड़े पर आता है। यह फुंसी के रूप में होता है। इसको छोटी माता भी कहते हैं। देहात में परंपरा अनुसार इसका पूजा भी किया जाता है, इसका आध्यात्मिक महत्व भी है।
जी।
और एक khasra लगभग पाँच बरस तक के बच्चों को ज़्यादा होता है। शरीर के ऊपर ये होता है, छोटे-छोटे दाने निकलते हैं, फुंसी के तरह होता है, उसमें खुजली होती है और इसके होने के पहले तरह-तरह के सिम्टम्स भी होते हैं।
जी, तो वो लक्षण क्या-क्या हैं?
इसके होने के पहले शरीर में दर्द होने लगता है, नाक से पानी, आँख से पानी, छींक आना, सर्दी होना, बुखार हो जाना, ये सब सिम्टम्स आते रहते हैं शरीर पर। यह लगातार पाँच छः दिन तक इस तरह के सिम्टम्स आते हैं। जब उसको दवाई दिया जाता है और वो ठीक नहीं हो पाता है तो उसके बाद शरीर के ऊपर छोटे-छोटे दाने आने लगते हैं और वह दाने पाँच छः दिन के बाद अपने आप कम होने लगता है।
जी। जी, तो ये जो दाने हैं उनके साइज़ क्या होते हैं, मतलब कितने बड़े होते हैं ये दाने?
ये दाने बहुत छोटे होते हैं, उसमें न पानी होता है न पस होता है।
जी।
वो अपने आप सूखने लगता है धीरे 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 और सूख कर करके शरीर में खुजली होने लगता है और सूख कर करके अपने आप को झड़ जाता है।
जी। जी, तो क्या सभी मरीजों में एक ही से लक्षण होते हैं या वो मरीजों के शरीर की अवस्था पे डिपेंड करता है?
नहीं, मीजल्स अगर है तो मीजल्स में एक ही प्रकार के लक्षण सभी मरीजों पर आता है। पहले सर्दी होगा, नाक से पानी गिरेगा, बुखार आएगा, छींक आएगा, आँख लाल हो जाएगा, शरीर तमतमाया हुआ रहेगा। ये सभी सिम्टम्स एक ही तरह के सभी रोगियों पर होता है, जिसको हम लोग एपिडेमिक कहते हैं।
जी।
मतलब कि एक क्षेत्र में अगर फैलता है तो इसी तरह के सिम्टम्स सभी को आता है, सभी रोगी को आता है।
जी, तो क्या ये जैसा कि आपने बोला ये एक संक्रामक बीमारी है, तो यह क्या सिर्फ हवा से फैलता है या इसके फैलने के और भी कारण हैं?
देखिए, हमने पहले ही बताया कि यह मैक्सिमम पाँच बरस तक के बच्चों को ज़्यादा होता है।
जी।
तो ध्यान ये रहे कि बच्चों को जैसे ही हो तो उसके कपड़े को हम दूसरे कपड़े बच्चे को न पहनाएं और उस कपड़े को, ये कपड़ा से बहुत ज़्यादा फैलता है और छुआछूत का ही रोग है ये।
जी।
हवा से तो कम फैलता है लेकिन छुआछूत का रोग है।
छूने से ज...
जिस क्षेत्र में फैलता है, चाहे जिस घर में फैलता है, लगभग सभी बच्चों को, सभी लोग अगर बच्चे हैं तो सबको वो हो जाता है।
जी।
इसलिए इसको कोशिश कर करके ये करना चाहिए कि जिसको हुआ है उस बच्चे को घर के किसी दूसरे रूम में लेकर करके सफाई के साथ उसको रखें, वहाँ किसी दूसरे बच्चे का प्रवेश न होने दें।
जी, जैसे ही एक व्यक्ति को यह संक्रमण लगता है, उसके कितने दिनों के बाद यह दिखने लग जाता है इसके लक्षण?
इसका इंक्यूबेशन पीरियड, इसको होने का जो शरीर में प्रवेश करने के बाद होने का जो लक्षण है वो इंक्यूबेशन पीरियड बोला जाता है।
जी। जी।
तो वह पंद्रह दिन का है। पंद्रह दिन के बाद बच्चे को अथवा उसके रोगी को सर्दी, खांसी, बुखार, शरीर में दर्द, अकड़न, ये सब सिम्टम्स आता है।
सर्दी खांसी।
चार पाँच दिन के बाद उसके शरीर पर दाने निकलने लगते हैं और ये जैसे ही दाने निकलते हैं उसका बुखार दर्द कम होने लगता है और पाँच दिन तक ये रहता है और पाँच दिन के बाद अपने आप बिना दवा के वह कम होने लगता है और वह बच्चा ठीक हो जाता है।
सूखने लगते हैं। जी, जैसा कि आपने बोला यह संक्रामक रोग है, तो क्या यह सिर्फ हम मनुष्यों तक ही रहता है या हमारे से जंतु जानवरों में भी फैलता है?
देखिए, गाय को भी मैंने देखा है कि गाय को भी यह रोग होता है, जिसको खोरहा के रूप से लोग जानते हैं, उसको भी वो लोग माता जी के ही रूप में मानते हैं।
जी। जी।
तो चूँकि उस का जो वायरस और बैक्टीरिया है थोड़ा अलग होता है, ये मनुष्य का जो वायरस है वो उसको नहीं है, लेकिन हाँ उसको भी होता, वो मवेशियों को भी होता है।
उसमें नहीं फैलता है, जी। पर हमारे से वो उनमें नहीं फैलता है।
नहीं,
जी, जैसा कि हम अब देख रहे हैं लोगों का रुझान होम्योपैथ की तरफ काफ़ी बढ़ता जा रहा है। अब ऐसी कोई सी भी बीमारी नहीं है जिसका इलाज होम्योपैथ में संभव नहीं है। मैं चाहूँगी कि आप हमारे दर्शकों को बताएं कि मीज़ल्स की बीमारी यह कितना कारगर है।
देखिए, पहली बात कि हम स्वस्थ रहें, इसके लिए हमको प्र, प्रतिषेधक दवाई खाना चाहिए, प्रतिरोधक दवाई खाना चाहिए, प्रोफाइलेक्टिव दवाई खाना चाहिए।
जी।
तो हमको वो रोग ना हो, इसलिए हम उस रोग को न होने के लिए पहले ही हम दवाई खा लें। मान लीजिए किसी क्षेत्र में फैला हुआ है, किसी घर में फैला हुआ है, तो दूसरे घर के लोगों को, उस क्षेत्र के लोगों को चाहिए कि होम्योपैथिक में उसकी प्रतिरोधक दवाई भी है, उसको खा लें तो नहीं होगा।
जी।
तो प्रतिरोधक दवाई में क्या है? मॉर्बिलिनम है, वैक्सीनिनम है, वेरियोलिनम है, पल्सेटिला है, ये सब दवाइयाँ हैं।
जी।
ये दवाई खाने के बाद छोटी माता की, जिसको कि हम khasra बोलते हैं, उसके लिए मॉर्बिलिनम बहुत अच्छी दवाई है। मॉर्बोलिनम 200 पावर की दवाई लेकर करके, चाहे वो साल भर का बच्चा हो, चाहे पाँच साल का बच्चा हो, चाहे घर में साठ साल का बूढ़े हो, सभी लोगों को तीन दिन तक खिला देना चाहिए।
जी।
तीन दिन तक खिलाने के बाद शरीर के अंदर उसकी प्रतिरोधक क्षमता बन जाती है और उसको वो रोग नहीं होता है। इन केस इन केस अगर उसके शरीर के अंदर पंद्रह दिन पहले इसका जोड़ा हुआ आता है, बैक्टीरिया आता है, तो पंद्रह दिन पहले अगर आ गया है तो वह उसको उतना प्रभावित नहीं करता है जितना कि और लोगों को करता है।
तो क्या अन्य लोगों को जी, तो मैं चाहूँगी कि आप बताएँ कि होम्योपैथ में कौन सी दवाई है जो कि इस बीमारी को होने पे दी जाती है?
हाँ, नहीं हो उसके लिए मैंने बोला मॉर्बोलिनम, वैक्सीनिनम, वेरियोलिनम, पल्सेटिला, ये सब नहीं हो, इसके लिए दिया जाता है।
हम्म।
अगर हो गया है तो जिस तरह के सिम्टम्स मैंने पहले बोला कि सर्दी होता है, नाक से पानी आती है, छींक होता है, आँख से पानी आती है, बुखार होता है, शरीर में काफ़ी दर्द होता है, तो उस तरह का जैसे ही सिम्टम्स आवे तो सिम्टम्स के अनुसार होम्योपैथिक में रोगी का इलाज होता है, रोग का इलाज नहीं होता है।
जी। जी।
We treat the patient not the disease, patient as a whole. तो उसका टोटलिटी ऑफ माने उसका पूरा सिम्टम्स लेकर कर करके और उसका हम दवाई का सिलेक्शन करते हैं। तो दवाई के सिलेक्शन मान लीजिए किसी को एकोनाइट हुआ, किसी को एलियम सिपा हुआ, किसी को स्प्रेशिया हुआ, किसी को बेलाडोना हुआ, सिम्टम्स के अनुसार उसका हम वो दवाई देंगे, रोगी ठीक हो जाएगा। अगर वो पूरा नहीं ठीक होता है तो पाँच दिन के बाद उसके शरीर पर दाने आने लगते हैं। ध्यान रखिए, दाने आने के बाद हम दवाई देना बंद कर देते हैं, इसलिए कि अगर वो दाने अंदर रह जाएंगे तो उसका आफ्टर इफेक्ट बहुत बुरा होगा।
जी।
तो जब दाने आने शुरू हो गए, हाँ, पूरी तरफ से दाने को निकल जाने देना चाहिए।
जी। तो पूरी तरह से निकल जाए। जी, ये दवाइयाँ कितनी दिनों में अपना असर दिखाना शुरू करती हैं?
आज दीजिए, चार घंटा के बाद दिखाना असर शुरू करेगी।
तब जब वो असर दिखा रही है तो हमें कैसे पता चला कि हाँ ये सच में असर कर रहा है?
जैसे कोई दर्द से छटपटा रहा है, छींक बार बार आ रहा है, चेहरा तमतमाया हुआ लाल है, दवाई देने के बाद उसके दर्द में कमी आए, छींक में कमी आए, चेहरा जरा साधारण रूप से देखने में अच्छा लगे, तो आप खुद समझिए कि दवाई काम कर रहा है।
जी, वो दर्द में राहत। दवाइयाँ असर कर रही है। सर इसका treatment कितने दिनों का होता है?
पाँच दिन का, सिर्फ पाँच दिन का।
जी।
शुरुआती दौर में जो पाँच दिन आपके होते हैं वह treatment के लिए, उसके इलाज के लिए काफ़ी हैं। अगर उसका इलाज सही रूप से हो गया तो उसको न दाने निकलेंगे न उसका आफ्टर इफेक्ट होगा।
पाँच दिन।
लेकिन अगर पाँच दिन इसका सही रूप से treatment नहीं हुआ तो उसके शरीर पर दाने निकलेंगे, और दाने निकलने के बाद अगर किसी कारणवश दाने दब जाते हैं तो उसका आफ्टर इफेक्ट भी होता है। जैसे आप और और घरों में देखे होंगे कि मेथी का पानी अथवा लवंग का पानी, लवंग का पानी लोग पिलाते हैं कि जितना दाना है सब उसका निकल जाए।
जी। गर्मी से।
हाँ, जिसका जितना भी दाना है सब निकल जाए। तो मैक्सिमम लोग लवंग का पानी पिला देते हैं, लवंग को पानी में उबाल देते हैं, उसके पानी पिलाते हैं तो जितने दाने हैं निकल जाते हैं। अगर दाना नहीं निकल रहा है और ऐसे वो ठीक हो गया, पूर्णतः रूप से ठीक हो गया, तब बहुत बढ़िया। अगर दाना निकलना शुरू हो गया तो उसमें किसी भी मेडिकल साइंस का डॉक्टर उस दवाई को नहीं देता है, इसलिए कि दवाई, वो दवाई देने के बाद अगर दाना अंदर में दब जाएगा तो उसको कोई ना कोई रोग अलग हो जाता है।
अलग हो जाएगा। तो सर ये दवाइयाँ क्या हमें जैसे ही जो दाने हैं वो ख़त्म हो बंद कर देना चाहिए या उसके एक दो दिन के बाद भी कंटिन्यू करना चाहिए?
ऐसा है, मैंने पहले बताया कि आध्यात्मिक दृष्टि से इसकी पूजा की जाती है।
जी।
हो सकता है आपकी माता जी इसको जानती हों, इसको छोटी माता मानते हैं।
जी। जी हाँ।
तो जैसे सर्दी बुखार हुआ, सर्दी बुखार होने के बाद दाना निकला, दाना निकले के बाद पाँच दिन के बाद इसकी पूजा लोग करते हैं, जिसको हमारे यहाँ भी माता, हमारी माता जी पूजा करती थी, तो उसको पानी छानना बोलते हैं।
जी।
तो माता जी की पूजा कर दिया, माता जी की पूजा करने के बाद जो सिम्टम्स बचा है उसकी दवाई आप दे सकते हैं, उसका सिम्टम्स के अनुसार दवाई दे दीजिए और रोगी ठीक हो जाएगा।
जी। तो सर क्या इस दवाई के साथ किसी तरह के परहेज जैसे लहसुन, अचार, ये सब ज़रूरत पड़ती है?
देखिए, अध्यात्म में अगर जाइएगा तो ऐसे भी जिस क्षेत्र में ये measles वगैरह होता है, चाहे जिस घर में measles होता है, उस घर में शाकाहारी खाना बनता है।
जी।
मांसाहारी होने के बावजूद लोग वो खाना उतना दिन नहीं खाते हैं, शाकाहारी खाना खाते हैं। नीम के पत्ते, नीम तो ऐसे भी आपका एंटीसेप्टिक है, नीम का पत्ते उसके दर, उसके बिस्तर पर चाहे दरवाजे पर लोग रखे रहते हैं, टांग देते हैं।
जी।
एंटीसेप्टिक दो भाव से, अगर हम मेडिकली देखें तो एंटीसेप्टिक है, आध्यात्मिक देखें तो माता जी के बड़ा प्रिय पौधा है वो, है।
हम्म। जी।
तो ये सब करते हैं लोग, अगरबत्ती, धूप बत्ती जला, धूप जलाते हैं, ये सब पूजा पाठ करते हैं। और जब वो पाँच दिन हो जाता है तो उनको पूजा पाठ करने के बाद उनकी विदाई कर देते हैं और इलाज कराते हैं।
जी सर, लोगों में बहुत भ्रांति है, जैसे कि होम्योपैथ में वो पहले बीमारी को बढ़ाता है फिर घटाता है, तो क्या मीज़ल्स के साथ ऐसा होता है?
मान लीजिए जिसको 106 बुखार है और आपके कथनानुसार उसको दवाई दे कर करके डॉक्टर बढ़ा दिए, उसको सात और आठ हो गया तो बचेगा?
जी। जी। जी नहीं।
तो ये भ्रांति ही रहने दीजिए, ये भ्रांति है।
जी।
हाँ, मैं इसको मानता हूँ। किस केस में? स्किन डिजीज में। मैं पहले बोला कि ये मीजल्स स्किन डिजीज नहीं है, स्किन पर होता है लेकिन स्किन डिजीज नहीं है।
जी।
स्किन डिजीज में होम्योपैथिक दवाई देने के बाद चूंकि वह इतना उस पर लेप लगाया जाता है कि लेप लगा लगा कर करके उसको सप्रेसिव किया जाता है और उसको कुछ हो या एक्जिमा हुआ डॉक्टर के यहाँ, डॉक्टर साहब ने उसको कोई एक, एक मलहम दे दिया, मलहम लगाया वो अंदर चला गया, फिर छः महीना के बाद और ज़्यादा होगा, फिर लगाया, फिर छः महीना के बाद और हो गया।
फिर से निकल के।
होम्योपैथिक दवाई देने के बाद वो तुरंत बाहर निकल जाता है, वो तुरंत पूरे शरीर पर बाहर निकल जाता है।
जी।
तो लोग बोलते हैं कि बढ़ गया। नहीं, होम्योपैथिक शरीर को पूर्णतः स्वस्थ करता है।
जी।
मुझे ख्याल है एच ई सी क्षेत्र में मेरा आवास है, वहाँ के एक जीएम थे आज के 24-25 साल पहले, मेरे माता, मेरे मामा जी भी वहाँ जीएम थे। एक उनका स्किन डिजीज उनको हुआ, वो लेकर के मेरे पास आए, उनको हमने मेडिसिन लिख दिया कि आप बाज़ार से खरीद के खा लीजिएगा। वो खाए और हमने 24 घंटा में, मुझे आज भी ख्याल है वो चीज़, एक बार मैंने खाने के लिए बोला था उनको और वो चार बार खाने लगे। उनका पूरा शरीर में आप, मैं कैसा बताऊं, नीम का जिस तरह नीम का पेड़ होता है उसमें जिस तरह उसका जो होता है ना, उसका जो ऊपर का छिलका होता है, छिलका होता है वो जिससे फट फट जाता है ना, उस तरह उनका पूरा शरीर फट गया था।
घुमावदार। जी।
मैं देख करके बहुत घबरा गया। हम बोला कि मेरे दवाई से ऐसा हो नहीं सकता है, मुझे मुझे अपने दवाइयों पर बहुत भरोसा है, मेरे दवाई से हो नहीं सकता है।
जी। जी।
पुर्जा देखें, अपना प्रेस्क्रिप्शन देखें, तो प्रेस्क्रिप्शन देख रहे हैं तो हमने लिखा है एक बार वो खाते हैं चार बार। हमने कहा आप मरे नहीं, आप मरे नहीं, ये कम है।
जी।
और फिर उनका उसी समय मैंने दवाई बंद कर दिया और दवाई बंद करने के बाद सिर्फ नारियल तेल और अपना होम्योपैथिक में एक दवाई कैलेंडुला है, बोला कि कैलेंडुला को नारियल तेल में मिला कर खाली उसको छापिए, एकदम जिस तरह की पेड़ का छिलका निकलता है, छिलका निकलने के बाद एकदम पेड़ चिकना हो जाता है, उस तरह उनका बड़ी चिकना हो गया।
जी। उस तरह।
तो होम्योपैथिक में नो डाउट स्किन में एग्रेवेशन होता है, बाहर निकलता है, लेकिन अगर उस दवाई को ठीक से बंद कर दिया जाए, ठीक से दिया जाए तो स्वस्थ हो जाएगा वो।
जी।
सिर्फ स्किन के केसेस में मैं बोल सकता हूँ और कहीं नहीं, ये भ्रांति है।
सर, क्या इस जी, क्या उपचार करने से पहले किसी तरह के टेस्ट की ज़रूरत होती है मरीजों को इसमें?
हाँ, ये अच्छा आपने प्रश्न किया।
Blood test.
होम्योपैथिक में पहले ये ट्रेडिशन था कि आया, सिम्टम्स के अनुसार दवा दे दिया, लेकिन मान लीजिए लीवर का कोई रोगी है, उसको जॉन्डिस है, जॉन्डिस का सीरम बिलीरुबिन कितना है, एसजीपीटी कितना है, एसजीओटी कितना है, ये बिना जाने ठीक है उसका ठीक हो गया, लेकिन कहीं उसका सीरम बिलीरुबिन पॉइंट से ज़्यादा तो नहीं है, S G P T S G O T उसके पॉइंट से तो ज़्यादा नहीं है, ये बिना जाने आप उसको तो क्योर नहीं कर सकते हैं।
जी। दवाई नहीं। जी।
इसलिए उस कंडीशन में अब हम लोग टेस्ट कराना भी शुरू कर दिए हैं।
जी सर, मैं देखती हूँ कि ये छोटे बच्चों को ही सबसे ज़्यादा प्रभावित करते हैं, तो इसका क्या कारण है?
हाँ, ये, ये कारण अननोन है।
जी।
जिंदगी में एक बार ऐसी मान्य-, मान्यता है कि जिंदगी में एक बार यह measles होता है, khasra होता है, सब किसी को होता है।
जी।
लेकिन अब तो ये भ्रांति टूट गई है, अब तो बड़े बड़ों को भी देखा गया है कि बड़े बड़ों को भी हो रहा है।
रिपीट भी कर जी।
तो ये 5 बरस तक के बच्चों को बहुत ज़्यादा होता है।
जी, तो टीकाकरण की वजह नहीं लेने की वजह से या इसके कारण मतलब बच्चों में बहुत ज़्यादा होता है क्या?
अगर आज आजकल तो बच्चा जन्म लेता है हॉस्पिटल में, हॉस्पिटल में वो जन्म के बाद ही तुरंत उसको छः दो महीना पहले, पंद्रह दिन पहले लीजिए, एक महीना पहले, दो महीना पहले, छः महीना पहले लीजिए, ये पूरा वो लिस्ट बन करके आ जाता है।
जी। जी।
तो उसमें इसका भी टीकाकरण होता है। इसलिए पहले था, मैं मुझे ख्याल है कि पहले था कि गांव के गांव में जब फैला तो पूरा फैल गया, अब आपको ऐसा देखने को नहीं मिलता है।
नहीं है।
होम्योपैथिक में भी है कि हम लोग वैरियोलिनम, वैक्सीनिनम, मॉर्बिलिनम, पल्सेटिला, ये सब दवाइयाँ हम लोग बांट देते हैं पहले ही।
तो सर ये क्या वैक्सीन है या फिर ये मेडिसिन है?
ये मेडिसिन है, लेकिन मेडिसिन है, लेकिन वह उसी के नोसोड्स ग्रुप का मेडिसिन उसको बोलते हैं।
जी। एक
नोसोड्स ग्रुप होम्योपैथिक में छह तरह से मेडिसिन मिलता है। मेडिसिन वेजिटेबल से बनता है, मिनरल से मिलता है, ये सब से नोसोड्स ग्रुप का है मेडिसिन। जैसे कि टीबी का इलाज करने के लिए, टीबी में जो पस होते हैं उस पस को निकाल करके जो दवाई बनता है उसको ट्यूबरकुलिनम बोलते हैं।
जी।
तो इसमें जो khasra का जो होता है उसको मॉर्बुलिनम बोलते हैं। तो उसी तरह मॉर्बुलिनम को अगर हम कंटिन्यू उसको तीन दिन तक दे देंगे तो साल भर तक उसका शरीर प्रतिरोधक क्षमता उसमें आ जाएगी, उसको नहीं होगा।
बढ़ जाएगी। जी सर, क्या टीकाकरण के बाद हम पूरी तरह से सुरक्षित हैं बच्चे?
इस पर मेरा आ, कोई मत नहीं है, इसलिए कि टीकाकरण से कभी-कभी बुरा असर भी बच्चे के शरीर पर पड़ता है।
जी। जी।
अगर उसकी प्रतिरोधक क्षमता उस तरह की नहीं है तो उसका बुरा असर भी पड़ता है। इसलिए मैं बोला कि पहले treatment किया जाता है, पहले उसका प्रतिरोधक होता है, treatment किया जाता है, उसका आफ्टर इफेक्ट भी है।
उसके बाद
तो आफ्टर इफेक्ट में हम लोगों का एक मेडिसिन है थूजा, थूजा। तो थूजा और बेसिलिनम ये दो ही मेडिसिन है होम्योपैथिक में जो कि Measles के अथवा chechak भी कह सकते हैं, chechak तब होता नहीं है, लेकिन उसके आफ्टर इफेक्ट को दूर करने के लिए यही दो मेडिसिन है। अगर इस मेडिसिन को हम नहीं, जैसे अगर किसी को chechak मीज़ल्स हुआ और मीज़ल्स थोड़ा ज़्यादा दिन रह गया तो उसके लंग्स को इफेक्ट करता है और लीवर को, एब्डोमेन को इफेक्ट करता है। तो एब्डोमेन को इफेक्ट करता है तो जब तक से उसको पतला पैखाना नहीं होगा तब तक से वो क्योर नहीं होगा, और जब तक से उसको खांसी होकर करके पूरा बलगम नहीं निकलेगा तब ठीक नहीं होगा।
जी।
तो उसके लिए हम बेसिलिनम और थुजा हमको देना पड़ता है।
तो सर क्या ये होम्योपैथी में जो बच्चों को दवा देते हैं वो सब आम दवा की तरह ही होती है या बच्चों का डोज कुछ अलग होता है या दवाइयाँ भी अलग होती हैं?
फिर से प्रश्न करिए।
जी, बच्चों को जो दवाइयाँ देते हैं हम होम्योपैथ में, वो दवाइयाँ क्या अलग तरीके की होती हैं, मतलब उसका डोज कम होते हैं जो हमें मिलता है उनसे?
देखिए, दवा सब एक होता है। जैसे मान लीजिए ब्राउनिया है, एकोनाइट ब्राउनिया बेलोडोना रसक्स, ये मेडिसिन का नाम है। इसका पावर है six, thirty, two hundred, one M, ten M, fifty M, C M, सब इसका पावर है।
हम्म।
तो अगर बच्चा है आपके यहाँ, बच्चा और साथ साथ रोग, अगर रोग उसका नया है, कोई साठ बरस का बूढ़ा आया, आए पाँच दिन से उनको बुखार है, तो हम उनको कम पावर की दवाई देंगे।
कोई व्यस्क हम्म। जी। जी।
दस दिन का, बीस दिन का, दो महीने का बच्चा आया, अगर उसको सर्दी है तो उसको हम कम पावर की दवाई देंगे। लेकिन वही कोई व्यक्ति आया, साठ बरस के व्यक्ति आए, बोले मेरे पाँव में बड़ी दिन से दर्द है जी, छः साल से दर्द है, तो अब उसको हम कम पावर की दवाई देंगे तो काम नहीं करेगा।
जी।
पंद्रह साल का बच्चा आए और बोले कि मेरे कंधे में बहुत दिनों से दर्द है, तो उसको कम पावर की दवाई के तो काम नहीं करेगा। अब उसको हम दो सौ और एक हज़ार पावर की दवाई हमको देना पड़ेगा। दवाई का वही है लेकिन पावर बदल जाएगा, एक्यूट और क्रोनिक। एक्यूट में हम कम पावर की दवाई देंगे, जैसे ही क्रोनिक होगा हम हाई, हाई पावर की दवाई देंगे।
जी। सर होम्योपैथी दवा को देने का उचित समय क्या है? खाने से पहले, खाने के बाद, या कब देना चाहिए हमें?
हाँ, आपने ये देखिए, अभी भी लोगों को ये है कि जिस तरह और सब दवाइयाँ हम लेते हैं उसको हम खा जाएंगे, लेकिन नहीं, होम्योपैथिक दवाई लेने का सबसे अच्छा समय है अर्ली सुबह में उठ कर कर करके आप पानी पीते हैं, पानी पी लीजिए, पानी पीने के बाद दवाई खा लीजिए और दवाई खाने के बाद एक घंटे के बाद ब्रश करिए, वो दवाई हंड्रेड परसेंट काम करेगा।
जी। जी।
ऐसे तुरंत खाना खा लीजिए, तुरंत दवाई खा लीजिए, तुरंत दवाई कीजिए, तुरंत पानी पिए, वो दवाई काम नहीं करेगी।
तो ये असर नहीं दिखा पाई।
इसलिए ये तो पावर है ना, तो पावर को काम करने के लिए थोड़ा क्रूड नहीं है, ये पावर है।
जी।
क्रूड मतलब कि तुलसी का पत्ता, तुलसी का पत्ता क्रूड है और उसी को जब हम लोग होम्योपैथिक रूप से बनाएंगे तो ब्राउनिया है, है?
जी।
एकोनाइट बेलाडोना, ये सब क्या है, ये क्रूड में उसको कैसे भी खाया जा सकता है, लेकिन जब पोटेंटाइज्ड होता है तो पोटेंटाइज्ड होने के बाद उसको तो काम करने की आ, समय नहीं चाहिए, बॉडी में काम करने का समय चाहिए, तो उसको जब तक से आप समय नहीं दीजिए, काम करने के बाद कुछ भी खाए कोई चिंता की बात नहीं है।
जी।
इसलिए होम्योपैथी की दवाई सुबह में खाली पेट खाना चाहिए अथवा खाना खाने के एक घंटा पहले और एक घंटा बाद खाना चाहिए।
बाद में खाना चाहिए। सर, क्या यह बीमारी बहुत जानलेवा हो सकती है? किस स्थिति में यह जानलेवा हो जाएगी?
नहीं, मीज़ल्स की दवाई जानलेवा नहीं है। अगर मीज़ल्स कहीं दूसरे रूप में चेंज होता है, उसका रूप बदलता है, तो मे भी जानलेवा हो सकता है।
जी।
मीज़ल्स जानलेवा बीमारी नहीं है।
सर, मीज़ल्स होने से लोगों को उसमें जो दाने होते हैं उसमें काफ़ी खुजली होती है, जिससे लोगों को काफ़ी चिड़चिड़ापन हो जाता है, तो क्या उसके लिए कोई दवाई या ऑइंटमेंट देते हैं आप लोग जिससे उसे राहत हो?
बहुत ज़्यादा दिन तक खुजली, ये ज़रूर है कि पाँच दिन तक जब वो दाना सूखने लगता है, सूखने के बाद उसमें खुजली होती है और बहुत खुजली होती है, शरीर एकदम रुखड़ा हो जाता है, ऐसे छूने से रुखड़ा होता है, तो उसमें हम लोग कोशिश करते हैं कि उसमें रस्टक्स है, ये दवाई एक दो ठो दे देते हैं।
जी।
दवाई देने के बाद उसको बोलते हैं कि नारियल तेल, हाँ नारियल तेल आप लगाइए, उसमें डाल सकते हैं तो कपूर डालिए, अथवा एक दवाई होम्योपैथी का आता है कैलेंडुला, कैलेंडुला मिला करके नारियल तेल में डालिए, लगाइए, वो ठीक हो जाएगा।
घरेलू उपाय। जी। सर, काफ़ी कमजोरी आ जाती है और उसमें इसको होने के बाद, तो क्या खाने में हमें खाना चाहिए?
हाँ, कमजोरी इसलिए कि जो सिम्टम्स बाहर आता है उसी तरह का सिम्टम्स अंदर भी रहता है।
जी।
उसको काफ़ी शरीर शरीर के अंदर काफ़ी जलन होता है, मरोड़ होता है, दर्द होता है, वो तड़पन से उसको होती है, तो अंदर में भी उस तरह का उसको असर होता है। तो उस कंडीशन में वो खाना नहीं खाता है, इसलिए कमजोरी हो जाती है। तो कमजोरी होने के बाद उसको उचित खाना देना चाहिए। साथ में हो सके तो होम्योपैथी का एक अल्फ़ा अल्फ़ा दवाई आता है, वो देना चाहिए। अल्फ़ा अल्फ़ा मैं पेटेंट की बात नहीं बोल रहा हूँ, अल्फ़ा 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 दवाई का नाम है, उसका मदर टिंचर आता है, मदर टिंचर उसको दिया जाएगा, वो पाँच छः आठ दिन के अंदर स्वस्थ हो जाएगा।
जी। जी। जी, लोग कहते हैं कि मद, मतलब मीज़ल्स होने पे नहाना नहीं चाहिए, तो ये कहाँ तक सही है?
हाँ, मैंने बोला ना कि आध्यात्मिक दृष्टि से ऐसे भी बुखार है, बदन में दर्द है, तो बुखार के बाद हम लोग बोलते हैं भाई मत नहाना, नहाना नहीं चाहिए, और बुखार बढ़ जाता है। तो आध्यात्मिक दृष्टि से भी लें और ऐसे भी मेडिकली भी लें तो मीज़ल्स निकलने के बाद नहाना नहीं चाहिए, इसलिए कि वो तो बाहर निकल रहा है, अंदर का जितना भी दाना है बाहर निकल रहा है, आप इसको ठंडा से नहाइएगा, ये करिएगा तो क्या करेगा, वो तो अंदर रह जाएगा, तो आफ्टर इफेक्ट उसका बुरा होगा, इसलिए उसको नहवाना नहीं चाहिए।
जी। रह जाएगा। नारियल का पानी कितना लाभदायक है सर इसमें?
हाँ, नारियल का पानी बहुत लाभदायक है, उसमें नारियल का पानी लेना चाहिए। फ्रिज का पानी नहीं ले, ऐसे सादा पानी ले, नींबू पानी ले, शरबत ले, नारियल का पानी ले, ये पानी ले, बहुत फ़ायदा करता है।
जी, क्या ये जो रैशेज़ होते हैं वो कुछ दाग छोड़ देते हैं हमारे शरीर में सूखने के बाद?
नहीं, इसलिए रैशेस नहीं छोड़ते हैं कि वो तो फुंसी है, सूख गया, नारियल तेल लगाइएगा, देखिएगा ऐसे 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 झड़ जाता है और फिर एकदम शरीर चिकना हो जाता है।
जी। जी। जी।
मैंने देखा है।
सर, आपने हमारे दर्शकों को इतनी महत्वपूर्ण जानकारियाँ दी, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो दर्शक, आपने देखा कि हमारे दर्श हमारे सर ने कितनी महत्वपूर्ण जानकारियाँ दी हैं मीज़ल्स के बारे में। मैं आशा करती हूँ आप सभी इससे बहुत बहुत लाभान्वित होंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।
नमस्कार।
नमस्कार।